अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? जनाब, हम कॉस्टिंग के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझ रहे हैं। हमने अभी अभी डिस्कस किया कि भाई प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए सेल्स रेवेन्यू में से कॉस्ट को किया जाता है माइनस, और मैंने ये भी हाईलाइट किया कि कॉस्ट की टर्म कॉस्ट accounting में बड़ी इंपॉर्टेंट है और इसकी बहुत सारी डेफिनेशंस हैं और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी बातें हैं। सो जब हम कॉस्ट की बात करते हैं, which means कि हमारे खर्चे या expense in simple terms, cost accounting में कॉस्ट को बहुत सारी तरह से क्लासिफाई किया जाता है। सर पहले तो ये समझाएं ये क्लासिफाई क्या होता है। क्लासिफाई का मतलब होता है तकसीम करना, बांटना। तो सर कॉस्ट को बांटा क्यों जाता है? वक्त के साथ साथ सारी समझ आने वाली है। पहले हम समझते हैं कि क्लासिफिकेशन का क्या मतलब है। एक मिसाल ले लें, एक क्लासरूम में मेरे पास सात स्टूडेंट्स हैं, सेवन स्टूडेंट्स हैं और मैं टीचर हूं। उन सेवन स्टूडेंट्स में से चार बॉयज हैं और तीन गर्ल्स हैं। सो इसका मतलब ये हो गया कि क्लासरूम में सात लोग हैं और उसको मैं क्लासिफाई कर दूं जेंडर की बुनियाद पर, तो मैं ये कहूंगा कि फोर स्टूडेंट्स, चार स्टूडेंट बॉयज हैं या मेल हैं और तीन स्टूडेंट्स गर्ल्स या फीमेल हैं। यानी कि मैंने टोटल जो मेरे पास स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है सेवन, उसके दो हिस्से कर दिए। This is classification, यानी कि तकसीम करना किसी एक क्राइटेरिया के हिसाब से। यहां पर वो क्राइटेरिया क्या था? जी हाँ, जेंडर। हमने अपने सात स्टूडेंट्स को उनके जेंडर्स के हिसाब से क्लासिफाई किया, तकसीम किया। हमने कहा कि इसमें से चार बॉयज हैं और तीन गर्ल्स हैं। क्या हम इन्हीं सेवन स्टूडेंट्स को, इन्हीं सात स्टूडेंट्स को किसी और तरह क्लासिफाई कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे। लेट से एज्यूम कर लें ये जो सात स्टूडेंट्स हैं इसमें से पांच स्टूडेंट ग्लासेस पहनते हैं और दो स्टूडेंट्स ग्लासेस नहीं पहनते। तो मैं ऐसा भी कह सकता था कि इन सात स्टूडेंट्स में से पांच ने ग्लासेस पहने और दो ने ग्लासेस नहीं पहने।
अब ये क्लासिफिकेशन की ही दूसरी टाइप है। अलबत्ता जो पॉइंट आपने नोट करना है वो ये है कि टोटलिटी चेंज नहीं हुई, वही सात लोग हैं जिनको पहले मैं जेंडर्स की बेसिस पर तकसीम कर रहा था और अब वही सात लोग हैं जिनको मैं ग्लासेस पहनते और ना ग्लासेस पहनते इस कैटेगरी में बांट रहा हूं। तो इसका मतलब समझने वाली बात यह है कि जब हम किसी चीज़ की क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसके क्राइटेरिया के हिसाब से हम एक ही चीज़ को मुख्तलिफ तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं। बिल्कुल, एक और क्लासिफिकेशन सुन लीजिए। लेट से वो जो सात स्टूडेंट्स हैं उसमें से कितने 18 साल से ज़्यादा की उम्र के हैं और कितने 18 साल से कम की उम्र के हैं, इस तरह से मैंने क्लासिफाई करना अप्रोप्रिएट समझा, मेरी ज़रूरत थी। और मुझे पता चला कि सात में से छः स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनकी एज 18 से ज़्यादा थी, जबकि एक की एज 18 से कम थी। तो हमने वही सात स्टूडेंट्स जेंडर के हिसाब से क्लासिफाई किए, ग्लासेस पहनना ना ग्लासेस पहनना इस तरह से क्लासिफाई किए, और 18 से ज़्यादा या 18 से कम उम्र रखना इस तरह भी क्लासिफाई किए। सो क्लासिफिकेशन एक ही पॉपुलेशन की मुख्तलिफ तरह से हो सकती है। सर क्या एक ही पॉपुलेशन को इतनी सारी अलग अलग तरह क्लासिफाई करने की कोई ज़रूरत पड़ती है? जी हाँ। मिसाल के तौर पर लेट से मुझे इन सात स्टूडेंट्स के ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने थे और कानून ये कहता है कि जिसकी उम्र 18 से ज़्यादा होगी सिर्फ उसके ड्राइविंग लाइसेंस बनेंगे। तो मुझे उनकी जो क्लासिफिकेशन करनी थी वो 18 या उससे ज़्यादा वाले कौन हैं और 18 से कम वाले कौन हैं, इस कैटेगरी में करनी थी। मिसाल के तौर पर मुझे उन सात स्टूडेंट्स में से दो स्टूडेंट्स नॉमिनेट करने थे फॉर बॉयज क्रिकेट टीम। तो मुझे जहां पे भी रिपोर्ट देनी थी मुझे बताना था कि भाई मेरे पास सात स्टूडेंट्स हैं लेकिन उसमें से चार बॉयज हैं और तीन गर्ल्स हैं, लिहाजा आप ये जो चार बॉयज हैं इसमें से क्रिकेट टीम में स्टूडेंट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मुझे ये देखना था कि कितने लोग ग्लासेस के बगैर एक्स वाई जेड काम कर सकेंगे। मे बी कोई स्विमिंग का कंपटीशन था, मे बी आर्मी में जाने की कोई नीड थी, तो उस केस में मुझे उसी पॉपुलेशन को क्लासिफाई करना था कि कौन ग्लासेस पहनता है कौन ग्लासेस नहीं पहनता। सो क्लासिफिकेशन का मतलब है किसी एक क्राइटेरिया की बेसिस पर चीज़ों को तकसीम करना। Coming back to cost accounting, cost accounting में कॉस्ट क्लासिफिकेशन का एक बहुत बड़ा रोल है।
हम अपनी कॉस्ट को मुख्तलिफ तरह से क्लासिफाई करेंगे, करते हैं, करने की ज़रूरत पड़ती है, डिपेंडिंग अपॉन कि क्या सर्कमस्टांसेस हैं, क्या नीड्स हैं, क्या सवाल की रिक्वायरमेंट है और क्या हमें करना है। हम कॉस्ट accounting में कॉस्ट को मुख्तलिफ तरह से क्लासिफाई करते हैं। फॉर एग्जांपल, कभी हम ये कहते हैं कि जितनी भी मेरी कॉस्ट है, जितने भी मेरे खर्चे हैं, उसमें से कुछ खर्चे डायरेक्ट हैं और कुछ इनडायरेक्ट हैं। ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट की क्लासिफिकेशन क्या है ये हम डिस्कस करेंगे। इसी तरह से हम कॉस्ट accounting में अपनी कॉस्ट को क्लासिफाई कर सकते हैं प्रोडक्शन की कॉस्ट एंड नॉन प्रोडक्शन की कॉस्ट में। ये प्रोडक्शन नॉन प्रोडक्शन क्या है ये भी हम पढ़ेंगे। और इसी तरह से हम अपनी कॉस्ट को क्लासिफाई कर सकते हैं बाय इट्स बिहेवियर, उसके रवैये के हिसाब से किस तरह से वो रिएक्ट करती है। और जब हम कॉस्ट क्लासिफिकेशन करेंगे बाय बिहेवियर तो चार तरह के बिहेवियर्स अमूमन पाए जाते हैं, which is fixed, variable, semi variable, step fixed. तो मैंने इस वीडियो में आपको ये बता दिया कि कॉस्ट को मुख्तलिफ तरह से क्लासिफाई करा जाता है और उसकी कुछ एग्जांपल्स लिख दी। कब किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी ये वक्त के साथ आप देखेंगे। और ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या है, प्रोडक्शन नॉन प्रोडक्शन क्या है, फिक्स्ड वेरिएबल सेमी वेरिएबल और स्टेप फिक्स क्या है, ये आपको आने वाले लेसन्स में सिखाया जाएगा। सबसे जो इंपॉर्टेंट इसमें से क्लासिफिकेशन है, वैसे तो तीनों ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो सबसे पहले मैं जिसकी बुनियाद टच करना चाहूँगा, जो समझाना चाहूँगा, वो कॉस्ट की क्लासिफिकेशन है by its behaviour, which is into fixed, variable, semi variable and step fixed cost. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अगले लेसन में मजीद डिस्कशंस करेंगे। Thank you so much.